इंड वी एस वाई, पांच सौवा मैच खेलने उतरेंगे विराट, सचिन के क्लब में होंगे शामिल। अश्विन की निशाने पर कुम्बले का रिकॉर्ड अश्विन ने पिछले मैच में 12 विकेट हासिल किये थे। उन्होंने आठवी बार एक मैच में 10 या उससे ज्यादा विकेट लिये थे। इस मामले में अश्विन ने अनिल कुम्बले 8 की बराबरी कर ली थी। वो आगामी टेस्ट कई उपलब्धी हासिल कर सकते हैं। भारत और वेस्ट इंडीज के बीच दो टेस्ट मैचों की सीरीज का दूसरा मुकाबला त्रनिदाद में गुरुबार 20 जुलाई से खेला जाएगा। टीम इंडिया सीरीज में 1-0 से आगे है। उसने डॉमिनिका में खेले गए पहले टेस्ट में पारी और 141 रन से जीत हासिल की थी। ये भारत के पूर्फ कप्तान बिराट कोहली का 500 वां अंतराश्ट्रे मैच होगा। कोहली ने अब तक 499 मैच खेले हैं। उन्होंने 110 टेस्ट, 274 वंडे और 115 टीबीस मैच देश के लिए खेले हैं। कोहली 500 अंतराश्ट्रे मैच खेलने वाले 10वे खेलाडी होंगे। सचिन तेंदुलकर, महिंदर सिंग धूनी और राहूल द्रविड के बाद 500 अंतराश्ट्रे मैच खेलने वाले वो भारत के 4 खेलाडी बन जाएंगे। सचिन ने अपने करियर में 664 मैच खेले थे। धूनी 538 और टीम इंडिया के मौझूदा कोच द्रविड 509 मैच खेले थे। अश्विन ने पिछले मैच में 12 विकेट हासिल किये थे। उन्होंने 8 वी बार एक मैच में 10 या उससे ज्यादा विकेट लिये थे। इस मामले में अश्विन ने अनिल कुम्बले 8 की बराबरी कर ली थी। त्रिनिदाद में अगर वो दो पारियों में से एक पारी में भी अगर 5 विकेट से ज्यादा ले ले लेते हैं तो वो कुम्बले से आगे निकल सकते हैं। इसके अलावा वो भारत वेस्ट इंडीज के बीच मैच में सबसे ज्यादा विकेट लेने के मामले में भी कुम्बले को पीछे छोड़ देंगे। सचिन ने अपने करियर में 664 मैच खेले थे। धोनी 538 और टीम इंडिया के मौझूदा कोच द्रविर 509 मैच खेले थे। क्या है कर्सक्ति जादा वो भी के अश्यादाई टीम भी के बीचेट वो भी कर्दार्विर 509 मैच में भी को बीच खेले इंडिव ते बीचल आएंगे। झाल झाल